नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Dream Winning Guruji 1.0 में। आज हम डिटेल में कवर करेंगे baw vs tgs की टीमों के बीच में जो dream11 nature t10 का मैच नंबर 9 हुआ, आज का सेकंड नंबर मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे कौन सा बैट्समैन, कौन सा ऑलराउंडर और कौन सा बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, किन किन प्लेयरों को आप सी और वीसी के रूप में ट्राई करके चल सकते हो, ऐसे कौन से प्लेयर होंगे जो आज के इस मैच में आपके लिए स्मॉल लीग में एक बेस्ट पिक बनेगी और किन किन प्लेयरों को आप मेगा कॉन्टेस्ट जीएल में as a trump card pick use करके चल सकते हो। तो संपूर्ण एनालिसिस मिलेगा आपको इस वीडियो में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे। और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां से क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और साथ साथ जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग और मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीमें होंगी वो भी आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा गाइज, तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब आते हैं गाइज एनालिसिस सेक्शन में। तो दोस्तों इस मैच का वेन्यू रहेगा Windsor Park, Dominica, West Indies में यह मुकाबला खेला जाएगा। आज रात 12 बजे ये मुकाबला स्टार्ट होगा। अगर दोस्तों बात की जाए पिच रिपोर्ट की तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो एक बैलेंस विकेट एक्सेप्ट किया गया। साथ साथ देखो तो इस वेन्यू के ऊपर पेसर गेंदबाजों को भी काफी अच्छी मदद मिलती है। वहीं इस वेन्यू के फर्स्ट इनिंग के ओवरेज स्कोर की बात की जाए तो 80 व 100 के अराउंड आप अपना ओवरेज स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकते हो। इसी के अंडर आपको ओवरेज स्कोर है वो बनता हुआ नजर आ जाएगा। बाकी इस वेन्यू की जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट होगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी baw की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो उससे पहले गाइज अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक कर देना गाइज, केवल 50 लाइक का टारगेट रखा है, I hope आप जल्दी कंप्लीट कर दोगे। और हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी baw की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो इस टीम की तरफ से आपको जेवरिन बेंजामिन है वो ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले में देखो तो 61 रन आए, सेकंड लास्ट मुकाबले में 33 रन की काफी लाजवाब इनिंग खेली। तो ओवरऑल आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। मेरविन मैथ्यू की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में ये भी ओपन कराने के लिए आए, 24 रन बैटिंग के साथ किए, 2 ओवर की बॉलिंग डाली, 1 विकेट निकाल के दिया। सेकंड लास्ट मुकाबले में देखो तो ज्यादा कुछ नहीं किया था, 2 रन बैटिंग के साथ किए, 2 ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, लेकिन लास्ट मुकाबले में फॉर्म काफी लाजवाब थी इनकी। तो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए मैथ्यू रहने वाली, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चला। वहीं बात की जाए अंसलन की तो लास्ट मुकाबले में नंबर 3 पे बैटिंग करने के लिए 15 रन बैटिंग के साथ नाबाद किए, 2 ओवर की बॉलिंग डाली, 1 विकेट निकाल के दिया। सेकंड लास्ट मुकाबले में 2 ओवर की बॉलिंग में 0 विकेट और बैटिंग में भी ज्यादा कुछ नहीं कर पाए, केवल 9 रन बना के दिए, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में ट्राई करके चला। डैनियल जोसेफ की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग में 2 रन नाबाद बनाए, 2 ओवर की बॉलिंग डाली, 2 विकेट निकाल के दिए। सेकंड लास्ट मुकाबले में देखो तो बैटिंग में 11 रन बनाए, 1 ओवर की बॉलिंग डाली, 1 विकेट निकाल के दिया। तो जोसेफ आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। लिवरपूल की बात की जाए तो सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, ना तो इनकी फॉर्म इतनी अच्छी खासी चली और बैटिंग ऑर्डर भी थोड़ा सा नीचे रहेगा। अस्टिन की बात की जाए तो ये भी आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, तो आप ओनली जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में ट्राई करके चला। ड्राइन एगुस्टिन की बात की जाए तो लास्ट के दोनों मुकाबलों में देखो तो बैटिंग और बॉलिंग इनको दोनों का मौका नहीं मिला है, तो एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो ओनली जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। एंड्रयू मैथ्यू की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग का मौका नहीं मिला। सेकंड लास्ट मुकाबले में देखो तो बैटिंग में केवल तीन रन बना के तो दिए, तो ये भी आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए यहाँ पे कस्विन एवली की, तो इन्होंने लास्ट के दोनों मुकाबलों में दो दो ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली तो रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो विवेल को जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। मार्लोन बूटोन की बात की जाए तो लास्ट वाले मुकाबले में एक ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली। सेकंड लास्ट मुकाबले में भी एक ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया, तो कुल मिला के आपके लिए बूटोन एक ओवर सी पिक रहेगी। चाहो तो अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। फैबिन बिजामिन की बात की जाए तो लास्ट के दोनों मुकाबलों में इन्होंने एक एक ओवर की बॉलिंग डाली है, लेकिन सफलता नहीं मिली, तो एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए baw के बेंचेस की तरफ, तो मुझे लगता नहीं इस टीम की तरफ से अन्य कोई भी अपडेट आएगी। अगर कोई भी अपडेट आती है तो वो मिल जाएगी गाइज आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। गाइज अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक कर दो, केवल पचास लाइक का टारगेट रखा है। साथ साथ जो फाइनल टीम होगी, जो फाइनल अपडेट होगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी tgs की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो इस टीम की तरफ से आपको रोबिसोन है वो ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच में उनचालीस रन आए, सेकंड लास्ट में नवासी रन की काफी लाजवाब नाबाद इनिंग खेली, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट एवं सेफ सीवीसी की चॉइस रहने वाली है, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं चार्ल्स की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में तेरह रन आए, सेकंड लास्ट मुकाबले में सात रन आए, कुल मिला के एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आपको ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे, तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में जरूर से कवर करके चला गया। होनर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में भी अठारह रन नाबाद बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में अठारह रन आए, लेकिन लास्ट वाले मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया। सेकंड लास्ट मुकाबले में एक ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, लेकिन आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। जूनियर जेविन की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में तेरह रन, सेकंड लास्ट मुकाबले में अपना खाता नहीं खोल पाए, रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। वेन टेटर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली। सेकंड लास्ट मुकाबले में देखोगे तो दो ओवर की बॉलिंग डाली, चार विकेट निकाल के दिए, तो जीएल वगैरह में आपके लिए ट्रंप कार्ड पिक रहेगी, तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में आप टेटर को चाहो तो वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए मालाकी जेवरिन की, तो लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया। सेकंड लास्ट मुकाबले में देखो तो एक ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, लेकिन आपके लिए जेवरिन एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला गई। वहीं बात की जाए सेवरन लोकहार्ट की, तो लास्ट के दोनों मुकाबले में देखो तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों का मौका नहीं मिला, तो एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में ट्राई करके चल सकते हो। इलेवन मार्क की बात की जाए तो लास्ट वाले मुकाबले में एक ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली। सेकंड लास्ट मुकाबले में देखोगे तो दो ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया, तो मार्क आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल लेना गाइज। वहीं बात की जाए टेवर्नियर की, तो लास्ट के दोनों मुकाबलों में देखो तो इनसे भी ना तो बैटिंग करवाई गई है ना बॉलिंग करवाई गई है, तो एक रिस्की पिक रहेगी, तो आप ओनली जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में भी ट्राई करके चल सकते हो। बाकी आप चाहो तो सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हो। जोएन मैथ्यू की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डाली, दो विकेट निकाल के दिए। सेकंड लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डाली, विकेट नहीं मिला, लेकिन कुल मिला के आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी मैथ्यू, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलना।
वहीं बात की जाए सिर की तो एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी। हालांकि लास्ट मुकाबले में देखोगे तो एक ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबले में दो बॉल की बॉलिंग डाली और तीन विकेट इन्होंने निकाल के दिए। तो जीएल वगैरह में एक ट्रंप कार्ड पिक भी आपके लिए रहेगी। तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में आप चाहो तो सिर को अपनी टीम में सीवीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। बाकी tgs के बेंचेज में जो भी अपडेट आएगी गाइज वो मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये तो हो गया गाइज दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और क्या रहेगी आज की हमारी dream11 की डेमो टीम गाइज। सबसे पहले बात कर लेते हैं गाइज विकेट कीपिंग सेक्शन में जे बिजामिन हो गया, जे रॉबिन्सन हो गया, दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, तो दोनों को अपनी टीम में आप कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए एस लो कार्ड की तो एक रिस्की पिक रहेगी, तो सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। एल चार्ल्स की बात की जाए तो इनका भी बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहेगा, फॉर्म भी इनकी भी इतनी अच्छी खासी नहीं चल रही है, तो आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। बैटिंग ऑर्डर में बात की जाए तो जे जेवरिन आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। गाइज डी लिवरपूल की बात की जाए तो एक और अच्छी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप कवर करके चल सकते हो, आपको ऊपर बैटिंग कराते हुए नजर आ जाएंगे। बाकी आप जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में जरूर से कवर करके चला गाइज। के आंसलन की बात की जाए तो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहने वाली है, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला गाइज। ओनर की बात की जाए तो इनकी भी फॉर्म काफी लाजवाब चली है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है इस मैच में, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चला गए। वहीं बात की जाए के विवेल की तो इनका प्रदर्शन देखो तो बहुत ज़्यादा खराब है, तो सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। हालांकि आप इनका बैटिंग ऑर्डर देखो तो थोड़ा सा ऊपर रहेगा, बाकी आप जीएल वगैरह में चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो। एम मैथ्यू आपके लिए रिस्की पिक रहेगी, तो सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। एम मैथ्यू आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं एस सीरीज की बात की जाए तो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी इस मैच में भी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला गया। आपको कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। साथ साथ बात की जाए वी टीटर की तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलाएं। डी ऑस्टिन की आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो गाइज। वहीं बात की जाए बॉलिंग सेक्शन में तो एफ फेजामिन है आपके लिए और सी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। हालांकि लास्ट के दोनों मुकाबलों में इन्होंने दो ओवर एक एक ओवर की बॉलिंग डाल की सफलता नहीं मिली, लेकिन कुल मिला के आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। डी जोसफ आपके लिए ऑरेंज पिक रहने वाली है, और साथ साथ देखो तो काफी लाजवाब प्रदर्शन का लास्ट मुकाबले में रहा था, दो विकेट निकाल के दिए, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से ट्राई करके चला। जे मैथ्यू भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। डब्ल्यू एस्टिन को आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। भाई एम बूटोन की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में इन्होंने एक ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया। सेकंड लास्ट मुकाबले में एक ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, लेकिन आपके लिए इस मैच में एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। एलोन मार्क की बात की जाए तो ये भी आपके लिए एक और पिक रहने वाली है, चाहो तो अपनी टीम में आप कवर करके चल सकते हो। बाकी आप जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में जरूर से कवर करके चला गाइस इस प्लेयर को। वहीं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो उससे पहले गाइस अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो गाइस जल्दी से जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल की दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। जो भी फाइनल टीम होगी, जो फाइनल अपडेट होगी वो आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो इंपॉर्टेंट रहेगा गाइज आपके लिए, तो जल्दी से जाके ज्वाइन करना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो जे बेंजामिन को मैं अपनी टीम में कैप्टन ट्राई करके चलाऊं, वाइस कैप्टन है वो जे रॉबिन्सन को ट्राई करके चलाऊं। दोनों आपको ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे, दोनों की फॉर्म काफी लाजवाब चली है, तो दोनों आपके लिए सेफ की चॉइस रहने वाली है, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलाइए। वहीं बात की जाए वी टीटर की, हालांकि लास्ट मुकाबले में इन्होंने चार विकेट निकाल के दिए थे, लेकिन आपको दो ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। उस कंडीशन में स्मॉल वगैरह में सीवीसी के लिए थोड़ी सी रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में इस प्लेयर को जरूर से सीवीसी ट्राई करके चला गाइस। एस सिर की बात की जाए तो ये भी आपके लिए जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में सीवीसी की चॉइस रहेगी। एम मैथ्यू को भी आप जीएल वगैरह में सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी गाइस। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो गाइस देखो तो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम है वो आफ्टर टॉस के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी और टेलीग्राम चैनल की दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके गाइड टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। और इस टीम और फाइनल टीम में आपको एक या दो चेंजेस वो जरूर से देखने को मिल जाएंगे, तो फाइनल टीम के लिए आप जल्दी से जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। अगर गाइज आपको स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना गाइज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।